नमस्कार आप देख रहे समाचार इंडिया मैं हूँ आपके साथ निरज गुसाईंग उत्राखंड में भारी बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है वीती रात हुई तेज बारिश से हरिद्वार में आकासिय बिजली गिनने से हरकी पैड़ी ब्रहम कुंड के पास टांसपर समेत दिवार चतिकरस्थ हो गई इस घटना के बाद आसपास की छेतर की बिजली भी बंद हो गई हालांकि घटना के वक्त आसपास किसी के ना होने के कारण किसी की जान को कोई नुकसा नहीं हुआ है वहीं पुलिस परसासन और गंगा सवा के सेवादारों ने आसपास बैरिकेडिंग लगा कर स्रधालों का हरकी पैड़ी ब्रहम कुंड पर जानात रोक दिया जिसके बाद चेतर में फैले मलवे को हटाने का काम सुरू किया गया हालांकि अभी तक किसी भी लुकसान के कोई जानकारी नहीं मिल पाई है दूसी तरफ एक बड़ी घटना सामने आ रही है विकास कंड जौनपुर के थतियूर छेतर के अलमस गाओं में पुलिस परसासन की दादागिरी दिन परती दिन बढ़ती जा रही है अलमस गाओं में पुलिस दादागिरी की तस्वीरे सामने आई है जहां आप साब देख सकते हैं कि कैसे सरे आम पुलिस वाला सड़क पर एक यूवक पर अपना कहर भरपा रहा है पुलिस वाला इस युवक की कैसे धुनाई कर रहा है उसे चलती सड़क पर पीटा जा रहा है उत्राखंड पुलिस का नारा है सेवा, सुरक्चा और सहीयो का लेकिन उत्राखंड पुलिस में तैनात कुछ सिपाई इस नारे पर कलंक लगाने की कोशिस कर रहे हैं बीडियो वेरल होने के बाद इत तस्वीर साबने आई है अब देखना ये होगा कि सरकार ऐसे लोगों पर कब तक सब्त कार्यावाई करती है इस रिपोर्ट में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहे समाचार इंडिया के साथ खबर से लेकर असरता